इसका आज हम लोग differentiate करने वाले हैं, okay, differentiate both sides with respect to x, अब यहाँ पर sin square y है, और हम लोग जानते हैं कि x square का differentiate 2x होता है, तो sin square y है, इसका differentiate क्या होगा, 2 into sin y, और फिर से sin y का differentiate होगा, okay, and next term देखो, इस term में देखो, इस term में हम लोग को cos x y का differentiate करना है, और cos x का differentiate minus sin x y होता है, और फिर से हमको x y का derivative करना होगा, okay, अच्छी बात है, and again k का differentiate, चुकि k constant term इसलिए 0 हो गया, and next देखते हैं लोग, अब यहाँ पर देखो, sin y का differentiate क्या होगा, cos y और y का फिर से differentiate होगा, जो जैसे हैं उसको उतार लो, sin y का differentiate cos y, and y का फिर से dy बटे dx, plus minus minus, and यह था, इसको आप उतार लो, sin x y, and x y का derivative x के respect में, u into b भी पर हम लोग इसको करते हैं, एक बार x को रखेंगे, y का derivative करेंगे, and again, एक बार हम लोग x का derivative करेंगे, और y को रखेंगे, बहुत अच्छी बात है, and यहाँ पर यह, यह cancel हो गया, यहाँ बचा किया, x into dy बटे dx, plus y, इसका multiply इसके साथ करना था, अच्छा, इसका multiply करेंगे, रुको, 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 अब देर किस चीज का कर रहे हम multiply करो, multiply किये था, x into sin x y, and dy बटे dx, and minus minus, and minus plus minus y into sin x y, and जो इधर था, उसको उतार लो, okay, हमको दो dy बटे dx से मतलब है, इसको और इसको, अपने कबजे में ले ले लेते हैं, common करो, यहाँ पर बच गया यह term आपका, and यहाँ पर यह term बच गया आपका, इस term बेगार आदमी है, उसको side बेजो, अब यहाँ से dy बटे dx को, अकिला कर लेना है, बिना किसी फिकर, चिंता, परेशानी का, अकिला होनी की बाट यह इधर आके divide हो जावेगा, ठिक, इसको और solve करना चाहते होते हैं, यहाँ solve कर देना, two sine y into cos y, sine to y, formula यहाँ लगा देना, अगर solve करना चाहते हो, तो, अच्छा कर नहीं देता हो, यही आपका answer हो गया, that's clear, मिलते हैं नई वीडियो में, and, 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 last में, अगर आपको कोई भी doubt है, इस्टा पर pick send करना है, इसका solution आपको doubt series में मिलेगा, जहाँ पर मैं 8, 9, 10, 11, 12 का doubt solve करता हूँ, okay, मिलते हैं next video में,